दोस्तों, आप लोगों के सामने एडोबे Photoshop में हम यहाँ पे जो प्रॉपर जो क्वालिटी यहाँ पे है, जैसे यहाँ पे जो फोटो है यह आपको हम दिखा रहे हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि इसका क्वालिटी कितना डार्क है और आप लोग यहाँ पे देखोगे कि इसे पिंपल है, मतलब कि ये जो फोटो है यह कोई खास नहीं है। हम इसी फोटो को कुछ इस प्रकार से बना करके, जैसा आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, कुछ इस प्रकार से फोटो को बना करके आपको हम दिखाने वाले हैं, अभी लाइव स्टेप में दिखाने वाले हैं कि आप लोग किस प्रकार से अपने इस प्रकार के फोटो को अब ऐसा कैसे बना सकते हो। तो हम इसी के साथ वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। मैं रोहित मौर्य स्वागत करते हैं आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आप लोगों को पहले सबसे पहले अपने एडोबे Photoshop 7.0 को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद अपना जो आपका इसको पहले हम यहाँ से कट कर लेते हैं। यहाँ से हमारा कट हो गया। अब इसको फोटो को आपका जो भी फोटो होगा उसको आपको ओपन कर लेना होगा। जैसे हम यहाँ से इसको ओपन कर लिए और ओपन करने के बाद अब कुछ इस प्रकार से आपका जो इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो जो सबसे जो पहला वर्क है वह आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपके इस लेयर का डुप्लीकेट लेयर बनाना है। और वो डुप्लीकेट लेयर कैसे बनेगा, तो आप लोग यहाँ पे लेयर का डायलॉग बॉक्स को देख सकते हो, विंडोज ओपन है। अगर आपका यहाँ पर नहीं आएगा तो आपको जाना होगा विंडो के सेक्शन में और यहाँ पे लेयर पे क्लिक करोगे, देखो अभी यहाँ पे हाइड हो गया। फिर से जाओगे विंडो पे, यहाँ पे क्लिक करोगे लेयर पे, तो आपका लेयर का ऑप्शन आ जाएगा। तो इसका डुप्लीकेट लेयर बनाने के लिए आपको इस पे राइट क्लिक करना होगा और यहाँ पे लिखेगा डुप्लीकेट लेयर, आपको इस पे क्लिक कर देना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ से ओके कर दोगे तो इसका डुप्लीकेट लेयर बन करके तैयार हो जाएगा। ऐसा हम क्यों करते हैं कि आपका जो प्रॉपर इमेज है वो ख़राब ना हो सके। अगर ख़राब होगा तो आप उस लेयर को डिलीट कर दीजिएगा, तो आपका जो भी फोटो, जो ख़राब फोटो है वह हट जाएगा। तो अब इतना हो जाने के बाद दोस्तों, अब देखिए अब आपको क्या करना है कि इसे थोड़ा हम बड़ा कर लेते हैं फुल स्क्रीन में, यहाँ पे हो गया। आपको अपने कीबोर्ड के माध्यम से कंट्रोल एल को प्रेस करना है। यहाँ से हम कंट्रोल एल को प्रेस करेंगे, यहाँ पे लेवल ओपन होकर के चला आएगा। तो अब जो आपका मध्य वाला जो भाग है तो आपको इसको पकड़ करके इसको हल्का इधर करना है, जो आपके चेहरे पे जो निखार, जो लाइट है वह आना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लाइट आ चुका है। अब दोस्तों लाइट आ जाने के बाद अब देखिए क्या करना है कि आगे आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर आपका जो लाइटिंग है वह बहुत ही परफेक्ट साइज का है, आपका यहाँ से आ गया। अब इसे आप ओके कर दीजिएगा, यहाँ से हम इसको ओके कर दिए। अपने अनुसार, फोटो के अनुसार आप लोग भी इसको कर लीजिएगा। अब इतना होने के बाद अब देखिए दोस्तों मैं क्या करना है कि इसे रीटचिंग करके जो यहाँ पे है इसको हम जूम करना चाहते हैं।
तो यहाँ से अपने फिगर को आप लोग भी जूम कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ पिंपल हुआ है, देखोगे यहाँ पे तो कुछ इस प्रकार से धब्बा यहाँ पे दिया गया है। तो इसको हम रिटचिंग के माध्यम से हटाएंगे। तो इसको हटाने के लिए और फोटो को परफेक्ट बनाने के लिए हम यहाँ पर हेलिंग ब्रश का उपयोग करने वाले हैं, जो यहाँ पे हेलिंग टूल्स है। तो आपको हेलिंग टूल्स पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आओगे तो अब इसके जगह पे जिस क्वालिटी को पेस्ट करना है वहाँ पे अल्ट को दबा करके एक बार क्लिक कर लीजिएगा, ये आपका एरिया को सिलेक्ट कर लेगा। इतना होने के बाद अब इस एरिया को यहाँ पे लाना चाहते हो, बस आपको यहाँ पे टचिंग कर, देखो यहाँ से हमारा ए हट रहा है और यहाँ से आ रहा है। तो ऐसे करके अपना जो भी आपका पॉइंट होगा जहाँ पिंपल होगा उसे आप हटा दीजिएगा। तो इसी प्रकार से करके अपने टोटल जहाँ जहाँ फेस पे दिया है हम टोटल जगह पे इसको हम अप्लाई करके बारीकी से, आपको यहाँ बारीकी से काम करना है, वैसे ही सब कुछ आप लोग हटा लीजिएगा। इसे थोड़ा फटाफट कर लेते हैं, जो भी यहाँ पे भी दिया हुआ है सब कुछ हम यहाँ से कर लेंगे। और आप भी ध्यान से कीजिएगा तो और भी परफेक्ट आपका जो फोटो है वह बन करके आपके सामने आएगा। तो यहाँ से हम सभी जो भी धब्बा है यहाँ से हम उसको हटा लेते हैं, यहाँ से सब कुछ हट चुका है। अब देखिए यहाँ पे, अब दोस्तों इतना होने के बाद अब आपको, आपको आगे क्या करना है उसे भी ध्यान से समझिएगा। तो अब इसको एडजस्टमेंट करने के लिए आपको देखिए क्या करना है कि आना होगा आपको इमेज के जो टैब दिया होता है तो आपको इमेज पर क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग इमेज पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर एडजस्टमेंट का ऑप्शन आएगा। इसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पे लिखा रहेगा सिलेक्टिव कलर, तो आपको सिलेक्टिव कलर पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपका सिलेक्टिव कलर आ गया। आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि जो आपके फेस का जो कलर होगा उसी कलर को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे येलो पे क्लिक कर लेते हैं और करने के बाद यहाँ पे जो ब्लैक का जो एरिया दिया है इसको हम थोड़ा सा यहाँ से कम करेंगे, माइनस में देखो यहाँ पे लाइट आ रहा है चेहरे, देखिए यहाँ पे प्लस करेंगे तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा बेकार लग रहा है। और यहाँ पे नीचे देखिए यहाँ पे लाइट आ रहा है चेहरे पे, जितना हमें लाइट चाहिए उतना यहाँ से हम चेहरे पे लाइट कर लेंगे और यहाँ से इसको ओके कर देंगे। और भी दोस्तों यहाँ से आएंगे और ब्लैक वाले पॉइंट को यहाँ से लेंगे और ब्लैक को भी यहाँ से करेंगे तो जो हमारा एरिया जो ब्लैक वाला है इसको प्लस करेंगे, देखिए हमारा और भी यहाँ से थोड़ा ब्लैक होगा तो और थोड़ा देखने में जो ब्लैक एरिया है वह हमारा खूबसूरत लगने लगेगा। देखिए हम यहाँ से इसको हम कर लेते हैं। आप लोग भी यहाँ से ढंग से करिएगा तो बहुत ही परफेक्ट आपका भी यहाँ से बन करके आपके सामने ये आ जाएगा। देखिए हम यहाँ से कर लिए, यहाँ से करें तो ओके। अब देखिए हमारा जो फोटो है, जो क्वालिटी वो कितना बेटर हो गया। देखिए पहले की जो फोटो वो कुछ ऐसा था और अब कुछ ऐसा हो गया। देखिए कितना अंतर इस पर, बस दो ही काम किए और यहाँ पे हो गया। अब देखिए आगे क्या करना है, कि दोस्तों आगे अब करने के लिए सबसे पहले आपको एक और लेयर बनाना होगा जो आपका डुप्लीकेट लेयर बना हुआ है। इसी पर राइट क्लिक करके यहाँ से लिखा होता है डुप्लीकेट लेयर, इस पर क्लिक करना होगा। देखिए यहाँ पे एक लेयर और बनने के लिए तैयार है, यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ पर एक और लेयर बन करके तैयार हो गया। अब देखिए दोस्तों इतना होने के बाद अब यहाँ पे जो नॉर्मल लिखा होगा, आप ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पे नॉर्मल लिखा होता है, तो ये आपका जो भी है तो यहाँ पे इसको फिल्टर भी कर सकते हो और यहाँ पे लाइटिंग का काम करता है। यहाँ पे आएंगे और आने के बाद अब जो यहाँ पे नीचे आओगे, जो यहाँ पे विड लाइट लिखा हुआ है तो आपको विड लाइट पे क्लिक करना है। तो कुछ ऐसा आपका फेस का कलर हो जाएगा और घबराने की बात बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे आपका सही अब जो भी यहाँ पे फिल्टर हो लगना स्टार्ट होगा। तो अब दोस्तों अब आगे क्या करना है कि फिर से आपको आना है इमेज के ऑप्शन पे और यहाँ से आना है एडजस्टमेंट पर। अब नीचे आकर के यहाँ पे इन्वर्ट लिखा हुआ है, फिर कंट्रोल आई प्रेस कर लीजिएगा तो यहाँ से ये इन्वर्ट हो जाएगा। इन्वर्ट पर क्लिक कर दीजिएगा तो देखिए यहाँ पे ये इन्वर्ट हो गया, कुछ इस प्रकार से दिखाई देने लगेगा। तो आपको घबराने की बात नहीं है, यह आपका खराब या बैड नहीं हुआ है, बहुत ही गुड हो रहा है यहाँ पे। तो अब देखो इसके लिए दोस्तों आपको आना होगा फिल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा फिल्टर पर, और यहाँ पे सबसे नीचे आओगे तो यहाँ पर अदर का ऑप्शन लिखा होता है, अदर पे आना है और यहाँ पे हाई पास पर क्लिक करना है। जैसे हाई पास पे क्लिक करोगे तो आपको जितना ब्लर यहाँ से लेना है उतना ब्लर लोगे तो देखिए यहाँ से ब्लरिंग आपका एक कर रहा है, देखिए यहाँ ब्लर कर रहा है। तो आपको कुछ खास नहीं, यहाँ पे टू और वन के बीच में ले लेना है। यहाँ पे हम टू पर यहाँ पे वन पॉइंट फाइव कर लेते हैं और ऐसा करते हैं इसको ओके। ये आपका ब्लरिंग हो गया। अब इसके बाद दोस्तों और भी काम करना है, थोड़ा सा फिर से आना है आपको फिल्टर के ऑप्शन पर और इसके बाद फिर से आना है आपको ब्लर के ऑप्शन पे। यहाँ ब्लर है और यहाँ पे गॉसियन ब्लर जो लिखा हुआ है इस पे क्लिक करना है। अब इस पे करने के बाद ये आपका जीरो वन पे ही करना है या फिर टू पे करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा आपको नहीं करना है, थोड़ा सा ही करना है। यहाँ से हम इसको थ्री पे कर लेते हैं, जैसे यहाँ पे हम थ्री पे कर लिए और यहाँ से कहते हैं इसको ओके। अब देखिएगा अब आगे क्या होगा उसको ध्यान से आप लोग समझिएगा, बहुत ही यहाँ पे बेटर होने वाला है। अब आपको दोस्तों मास्क लगाना होगा तो आप लोग यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे लिखा होता है, यहाँ पे मास्क का ऑप्शन होता है ऐड लेयर मास्क का, तो आपको यहाँ पे मास्क लगाना है तो क्लिक कर दीजिएगा इस पे। और यहाँ से देखिए आपका एक ब्लैक टाइप का आ गया, ये आपका मास्क लग गया। अब मास्क लगने के बाद आपको ध्यान से समझना होगा अब यहाँ पे हम क्या करते हैं। अब इसको इन्वर्ट करने के लिए आपको कंट्रोल आई को प्रेस करना है। यहाँ पे कंट्रोल आई को प्रेस करेंगे, आपका इन्वर्ट देखिए इसमें हो गया, यहाँ पे थोड़ा क्लियर हो गया।
अब इसके बाद आपको अब क्या करना होगा दोस्तों कि आपको थोड़ा सा ब्रशिंग करना है, जहाँ जहाँ आपका सही नहीं है वहाँ वहाँ उस उस एरिए को ब्रशिंग करना है। तो आपको ब्रश टूल पे आना है और आने के बाद यहाँ पे फिर आना होगा ब्रश के सेक्शन में और यहाँ पे सिक्सटीन फाइव जो है उसी को चयन करना होगा तो थोड़ा बेटर होगा। और आपको बाहर में क्लिक करना होगा। अभी जो आपका साइज है इस पर राइट क्लिक करोगे ये आपका साइज कम होगा, आपको साइज को कम कर लेना है। और यहाँ से जो आपका ओपासिटी है इसे अपने अनुसार जितना भी करना होगा उतना कर लीजिएगा। हमारे हिसाब से इसे आप सिक्सटीन करिएगा तो थोड़ा बेटर होगा। अब जहाँ जहाँ आपका एरिया सही नहीं है वहाँ पे इसको आप ब्रशिंग करिएगा तो बहुत ही परफेक्ट आपका यहाँ पे ब्रशिंग होने वाला है। दोस्तों आपका जब ऐसा हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो फोटो है वो बन करके आपका तैयार हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि अगर यहाँ पे लिप्स कलर को भी अगर चेंज करने के लिए तो आपको आना होगा यहाँ पे एडजस्टमेंट वाले सेक्शन में और यहाँ पे जो आपका लेयर है मध्य भाग वाला इस पर क्लिक करने के बाद आना होगा एडजस्टमेंट में जो यहाँ पे डाउन में है, इसका आपको आना होगा सॉलिड कलर पे क्लिक करना होगा दोस्तों। और करने के बाद अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर आपका जो भी लिप्स का जो कलर देना चाहते हो उस कलर को देने के लिए यहाँ से उस कलर को चयन कर लीजिएगा और यहाँ कीजिएगा ओके। देखिए हमारा कुछ इस प्रकार से आपका आ जाएगा। अब आने के बाद आपको देखिए क्या करना है कि यहाँ से कंट्रोल आई को प्रेस करना है जो कि यहाँ से इन्वर्ट होगा। यहाँ पे हम कंट्रोल आई को प्रेस कर लिए। अब आपका कुछ इस प्रकार से आपका ऑप्शन आ जाएगा और इंटरफेस आ जाएगा। तो थोड़ा सा अपने साइज को कम कर लीजिएगा, ब्रश के साइज को, और यहाँ से अच्छे ढंग से आप इसको देखिए यहाँ से हो रहा है। और अभी बढ़ाना होगा जो यहाँ पे आपका ओपासिटी है तो इसको बढ़ा करके आप थोड़ा सा ज़्यादा कर लीजिएगा चालीस या सिक्सटीन। और यहाँ पे अब इसको ब्रशिंग, ये देखिए यहाँ पे कितना परफेक्ट साइज में, और अपना थोड़ा अच्छे से ध्यान दीजिएगा कि जितना ही छोटा करके बनाइएगा उतना बेटर होगा। तो यहाँ से इसको हम बनाना स्टार्ट कर लेते हैं और लिप्स का जो कलर है उसे हम सही से हम यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ से हमारा एडजस्ट होना शुरू हो चुका है। तो ऐसे करें दोस्तों आप लोग भी अपना लिप्स के कलर को एडजस्ट कर लीजिएगा और जितने ही आराम से कीजिएगा उतना ही यहाँ परफेक्ट आपका होने वाला है। तो कुछ ऐसे करके आप लोग भी इसका जो उपयोग है वह कीजिएगा तो बहुत ही अच्छे क्वालिटी से आपका भी यहाँ से एडिटिंग होकर के चला आएगा। तो हम भी कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एडिटिंग कर लिए। और दोस्तों एडिटिंग होने के बाद अब अगर चाहते हो कि इसके कलर को चेंज करने के लिए तो आपको कुछ नहीं करना है, इस कलर पे आना होगा और फिर से डबल क्लिक करने के बाद यहाँ से अपने कलर का चयन करोगे तो यहाँ पे देखो ऑटोमेटिक आपका जो भी कलर है वह आपका चेंज यहाँ से ऑटोमेटिक होता रहेगा। तो ऐसे करके आप लोग भी परफेक्ट साइज का अपना एडिटिंग कर सकते हो, कहीं पे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है।
अब देखिए यहाँ पे फोटो कितना ही हैंडसम लगने लगा। और आप देखो पहले वाले फोटो की क्वालिटी को, वो भी आपको हम दिखाना चाहते हैं कि देखिए जो पहले जो क्वालिटी है दोस्तों वो कुछ इस प्रकार से था और अभी जो है कुछ देखिए ऐसा फोटो था, अभी हमारा कुछ इस प्रकार से हमारा फोटो है वो हमारा हो चुका है। दोस्तों अगर इस प्रकार से अगर आप लोग भी अपने स्टूडियो पे काम करोगे तो आपका भी जो फोटो है बहुत ही परफेक्ट साइज का बन करके आएगा लाइटिंग के साथ, और जो आपके क्लाइंट है वो बहुत ही आपसे खुश रहेंगे। तो कुछ इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के साथ। टाटा, जय हिंद।